Hello friends, welcome back to my channel Allahabadi girl Babita Raj. मैं बबीता। फ्रेंड्स आप लोग कैसे हो? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स आज की जो रेमेडी है वो विटामिन ई कैप्सूल से। आज आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी विटामिन ई के फायदे, विटामिन ई कैप्सूल आप कैसे यूज करो नाइट में जिससे आपकी रंगत निखर आएगी और आपकी स्किन बेदाग, खूबसूरत, चमकदार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है जो विटामिन ई कैप्सूल होता है हमारी स्किन के लिए कितना अच्छा होता है, हमारी स्किन की प्रॉब्लम को दूर करता है, हमारे दाग धब्बों को दूर करता है और हमारी स्किन जो रूखी बेजान सी रहती है, डल रहती है, आपके चेहरे पे जो झुर्रियां आ जाती हैं और आपकी स्किन बिल्कुल खिंची खिंची सी रहती है, ड्राई रहती है, तो अगर आप विटामिन ई कैप्सूल का यूज करते हो तो ये प्रॉब्लम भी दूर होती है और साथ ही आपके दाग धब्बे, मुहासों के दाग धब्बे, पिंपल्स के दाग धब्बे और झाइयां, हाई पिगमेंटेशन की जो प्रॉब्लम होती है उसे भी ये दूर करती है। मैं आज जो आपको बताऊंगी विटामिन ई कैप्सूल आप कैसे नाइट में यूज करो, नाइट क्रीम की तरह यूज करो जिससे आपकी रंगत भी निखरेगी और साथ ही आपकी स्किन की प्रॉब्लम भी दूर होगी। अगर आप मार्केट की क्रीम नहीं यूज करते हो नाइट क्रीम, तो आप घर पे विटामिन ई कैप्सूल से क्रीम बनाकर यूज कर सकते हो और अपनी खोई हुई रंगत वापस ला सकते हो, अपनी खोया हुआ कलर वापस ला सकते हो और आपके फेस पे एक चमक होगी जिसे हम कह सकते हैं डायमंड जैसी चमक, हीरे जैसी चमक। जो हीरा होता है दूर से ही चमकता है और वैसे आपकी जो स्किन, आपका जो चेहरा है ना, दूर से ही चमकेगा, बिल्कुल शाइन करेगा, ग्लो करेगा। विटामिन ई कैप्सूल आपकी स्किन को वाइटिंग, ग्लोइंग, शाइनिंग बनाएगा, आपके कलर को फेयर करेगा। तो फ्रेंड्स रेमेडी शुरू करने से पहले आप लोग से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, मेरा एक चैनल और भी है इंडियन यूट्यूबर बबीता राज, तो प्लीज आप उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और तो चलिए फिर शुरू कर देख लीजिए इसे कैसे बनाना है और कैसे हम अपनी स्किन की प्रॉब्लम को भी दूर करेंगे और अपनी खोई हुई रंगत को भी वापस पाएंगे। तो, तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको एक छोटा सा बाउल लेना है, वो कांच का हो। अगर इसी क्रीम को आप स्टोर करना चाहते हो तो केवल आप वन वीक के लिए इसे स्टोर कर सकते हो, उसे भी आपको फ्रिज में स्टोर करना होगा। तो मैंने यहाँ पे एक छोटा सा बाउल लिया। इसके बाद मैं यहाँ पे दो विटामिन ई कैप्सूल लूंगी और ये है विटामिन ई के कैप्सूल। और ये विटामिन ई का कैप्सूल आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे बड़े आराम से मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं दो विटामिन ई के, के कैप्सूल ले लेती हूँ, उसे कट कर लेती हूँ और इसके बाद मैं बताती हूँ इसमें आपको क्या मिक्स करना है जिससे आपकी खोई हुई रंगत भी वापस आएगी और आपके दाग धब्बे भी चले जाएंगे और आपकी जो छाइयों की प्रॉब्लम है वो भी धीरे धीरे दूर हो जाएगी। अब यहाँ पे एक दिन में कुछ भी नहीं होगा कि आप सोचोगे कि एक ही रात हम लगाए और एक ही रात में आपकी रंगत भी निखर आए और आपकी स्किन की प्रॉब्लम भी चली जाए। एक दिन में कुछ भी नहीं होता है, आपको इसे रोजाना नाइट में लगाना होगा। और ये देखिए मैंने कट कर लिया है और इसमें मैं देती हूँ जेल विटामिन, और इसमें मैं ये जेल डाल देती हूँ। मैंने डाल दिया। अब यहाँ पे मैं दूसरे को भी कट कर लेती हूँ और इसे भी मैं यहाँ पे डाल देती हूँ, ये देखिए। तो यहाँ पे मैंने दो कैप्सूल लिए हैं विटामिन ई के, और इसके बाद मैं आपको बताती हूँ इसमें आपको क्या ऐड करना है, वो ऐड करना है आपको। तो फ्रेंड्स इसके बाद आपको लेना है गुलाब जल। ये देखिए मैं ले रही हूँ, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हो। और लेना है लगभग वन स्पून, और यहाँ पे लगभग मैंने वन स्पून गुलाब जल ले लिया है। और गुलाब जल लेने के बाद इसे कर लेते हैं मिक्स, और ये देखिए कर लेती हूँ मिक्स, और ये मिक्स हो जाएगा। इसके बाद मैं आपको बताती हूँ इसमें क्या लेना है। इसमें आपको लेना है एलोवेरा जेल, और ये एलोवेरा जेल आपको लेना है लगभग वन स्पून। तो यहाँ पे लेती हूँ ये जेल, आप फ्रेश भी ले सकते हो। अगर आप इस क्रीम को स्टोर करना चाहते हो तो आपको मार्केट का लेना होगा एलोवेरा जेल। और अगर आप रोजाना से बना करके लगा रहे हो, डेली बना रहे हो, डेली अप्लाई कर रहे हो, तो आप फ्रेश भी ले सकते हो। और स्टोर करना है तो आपको मार्केट का लेना होगा। और ये देखिए आपको दिख रहा होगा, ये देखिए यहाँ पे मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ और ये मिक्स हो गया ना, मिक्स हो जाएगा। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप यहाँ पे लोगे नींबू का जूस, नींबू। और यहाँ पे मैं लगभग हाफ स्पून नींबू का जूस ऐड करूंगी क्योंकि मेरी स्किन ऑयली है, और नींबू का जूस उसमें मैं ऐड कर लेती हूँ हाफ स्पून। अगर आपको नींबू सूट नहीं करता है तो आप इसको स्किप कर सकते हो। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो भी आप इसको स्किप कर सकते हो। और इसे भी हम डाल के मिक्स कर लेते हैं। जो नींबू है ना, विटामिन सी से भरपूर होता है और ये हमारे स्किन को क्लीन करता है, हमारी रंगत को वापस लाता है और साथ ही एक तरह से नेचुरल ब्लीच का काम करता है। और विटामिन ई के बारे में आपको पता ही है, एलोवेरा जेल के बारे में भी आपको बहुत ही अच्छे से पता होगा। अब ये देखिए, ये जो मैं क्रीम बना रही हूँ ये दो दिन की क्रीम है केवल। तो अगर आप इसको वन वीक के लिए बना रहे हो तो चीज़ें और भी इसमें ऐड कर लेना है आपको, ठीक है। तो ये देखिए, अब यहाँ यहाँ पे जो लास्ट में डालूंगी वो डालूंगी मैं ड्राई मिल्क पाउडर लेना है और ये आपकी स्किन को बिल्कुल वाइटनिंग एंड ग्लोइंग बनाएगा, आपकी स्किन को फेयर करेगा। और ये हमारी नाइट क्रीम बन गई, आपको मैं दिखाती हूँ। ये देखिए, ये जो नाइट क्रीम है ना, आपको यहाँ ड्राई मिल्क ही लेना है। जो ड्राई मिल्क है ना, दस रुपए की पैकेट भी आपको मिल जाएगी। और ये देखिए, ये क्रीम बिल्कुल क्रीमी जैसा हो गया, आप खुद ही देखो। ये जो क्रीम है ना, आपकी रंगत को वापस लाएगा और आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम को भी दूर करेगा। और ये हमारी नाइट क्रीम बन गई है। अगर आप नाइट क्रीम लगाना चाहते हो ये वाली, तो आप इसको यूज करो। कुछ ही दिनों में आप देखोगे ना, आपकी स्किन को ग्लो करेगी, एक चमक आ जाएगा, जिसे हम कहते हैं ना हीरे जैसी चमक। और ये हमारी क्रीम देखो आप, आप ये घर पे बना सकते हो।
इसमें जितनी चीज़ें ऐड की है सब आपकी स्किन को क्लीन करती है, फेयर करती है और आपकी डेड स्किन को भी निकालती है। नाइट में इसे कैसे यूज करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। और इस तरह ये क्रीम आप बना के इसे स्टोर कर सकते हो और आप कहीं भी इसे लगा सकते हो जहां आपको लगता है कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रूखी है, बेजान सी है, चमक नहीं है, डल हो गई है, डार्क हो गई है, तो आप इस क्रीम को वहां यूज कीजिए, आपके दाग धब्बों को भी ये दूर करेगा। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ इसे यूज कैसे करना है और कैसे लगाना है। नाइट में आपको इसे लगाना है, डे में आपको, एक सेकेंड। तो ये क्रीम जो बन गई फ्रेंड्स, इसे आपको केवल नाइट में लगाना है, डे में आपको बिल्कुल भी नहीं लगाना है, क्योंकि जब भी आप इसे डे में लगाओगे तो आप धूप में निकलोगे, घर के कुछ काम करोगे जिससे आपकी स्किन पे धूल मिट्टी गंदगी जमा होगी और ये अच्छे से वर्क नहीं करेगा। तो नाइट में नाइट क्रीम का नाइट में क्यों यूज करते हैं, जिससे यूज करते हैं, जो नाइट क्रीम होती है ना रात में अच्छे से वर्क करती है, हमारी स्किन रोम छिद्रों में जाके ये अच्छे से वर्क करती है और हमारी स्किन को रिलैक्स होती है। और ये यूज करना मैं बताती हूँ। हाँ, और इस क्रीम को यूज करने के पहले आपको फेस को फेस वॉश करने के बाद ही लगाना है और इसे लगाने के बाद आपको कोई भी क्रीम यूज नहीं करना है और सारी स्किन वाले इसे लगा सकते हैं। और एक बार आप टेस्ट कर लीजिएगा, अगर आपको इसे रेशेस हो रहे हैं, चकत्ते निकल रहे हैं, दाने निकल रहे हैं, तो आप इसका यूज आप ना कीजिएगा, क्योंकि सबको हर चीज़ सूट नहीं करती, सबकी स्किन अलग होती है। किसी को एक दिन में भी असर दिखता है, किसी को दो दिन में असर दिखता है और किसी को तीन चार महीने के बाद असर दिखता है। तो इसलिए सबको हर चीज़ सूट नहीं करती है ना। तो यहाँ पे देखिए मैंने क्रीम ले ली है और पूरे फेस इसे अप्लाई कर लेना, ये देखिए, और इसे लेकर के आपको मसाज करना है। और ये जो मैंने क्रीम बनाई है ना, ये दो दिन की है, मेरी क्रीम अभी बची हुई है, कल भी ये यूज हो सकती है, मगर मैं इसे अपने हाथों में अपने नेक पे भी लगा लूंगी सोते वक्त, तो ये खत्म हो जाएगी। विटामिन ई आपकी स्किन को बिल्कुल चमकदार बनाती है, आपके दाग धब्बों को हटाती है, आपकी स्किन आपकी स्किन को बिल्कुल हेल्दी स्किन बनाती है और आपकी स्किन की जो डेड स्किन होती है उसे निकाल देती है। आपकी आंखों के नीचे काले घेरे हैं उसे भी ये गायब करती है, मतलब आपकी आंखों के नीचे जो डार्क सर्कल्स होता है उसे भी ये खत्म कर देती है। अगर आपके लिप्स बहुत ज़्यादा फटे हैं तो डेली रात में आप गुलाब जल में विटामिन ई के कैप्सूल को मिक्स करके अपने लिप्स पे भी आप लगा सकते हो, जिससे आपके लिप्स बिल्कुल सॉफ्ट, कोमल, मुलायम हो जाएंगे। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है ना, तो इससे आपकी स्किन बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी, कोमल हो जाएगी, मुलायम हो जाएगी और बिल्कुल आपकी स्किन पे एक चमक आ जाएगी। जब आप सुबह सो के उठोगे तो आपकी स्किन बिल्कुल ग्लो करती रहेगी, शाइन करती रहेगी, दिन भर आपकी स्किन बिल्कुल सॉफ्ट रहेगी। और मॉर्निंग में आपको इसे क्या करना है, जैसे भी आप फेस वॉश करते हो आपको फेस वॉश कर लेना है और जो भी क्रीम यूज करते हो डे में आप वो क्रीम यूज कर सकते हो। नाइट में जब आप इसको यूज कर रहे हो ना तो आपको कोई भी क्रीम नहीं इस पे यूज करना है, बस आपको उसी को यूज करना है। तो ये देखिए मैंने मसाज कर लिया। ऐसे आपको मसाज करना है जिससे आपकी स्किन से ये क्रीम गायब हो जाए, जिससे आपकी स्किन के अंदर तक जाए और ये अच्छे से वर्क करे। जितना अच्छा आप मसाज करोगे ना ये उतना अच्छे से वर्क करेगा।
और आप इस तरह लगाइए नाइट क्रीम, ये आपकी बहुत ही अच्छी नाइट क्रीम है आपके। मैंने लगा लिया है। थोड़ी देर के लिए आप थोड़ा चिप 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 आपको करेगी, फिर थोड़ी देर बाद ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आपको लगेगा कि थोड़ी चिप चिपा रही है, फिर थोड़ी देर बाद वो चीज निकल जाएगा, बिल्कुल भी नहीं लगेगा। और ये देखिए, ये रेमेडी पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मेरे वीडियो आपको बहुत बहुत अच्छे लगते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलती हूँ, फिर मिलती हूँ आपको अगले वीडियो में। Okay, bye bye, see you.